मेरे साथियों, हिंदू धर्म में कुत्ते को एक बुद्धिमान जीव माना गया है। यहाँ तक कि शास्त्रों में कुत्ते को भैरव की सवारी तक बताया गया है। वहीं अक्सर ऐसा देखा जाता है कि कुत्ता जब रात में किसी के घर के सामने रोता है तो घर के बड़े बुजुर्ग उसको धुतकार कर भगा देते हैं। और अगर आपने गौर किया होगा तो कुत्ते के रोने की इस आवाज से एक भय का वातावरण व्याप्त हो जाता है। लेकिन मित्रों, क्या आप जानते हैं कि कुत्ते यूं ही नहीं रोते? इनका ये आवाजें निकालने के पीछे भी कोई ना कोई मतलब होता ही है। जानेंगे इन्हीं कुछ कारणों को आज के इस खास वीडियो में। मित्रों, हमारे समाज में प्राचीन काल से ही कई मान्यताएं चली आ रही हैं। कुत्ते का रात में रोना भी इन्हीं मान्यताओं का एक हिस्सा है। दरअसल ये बात पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आई है कि कुत्तों का रोना एक अपशकुन है और जब कुत्ते रात में रोते हैं तब कुछ ना कुछ अशुभ होता ही है। बस तभी से एक बड़े वर्ग ने इसको सच मानना शुरू कर दिया और इसे मान्यता ने भी अंधविश्वास की शक्ल ले ली। कई लोगों ने ऐसा अनुभव भी किया कि जब उनके आसपास कोई कुत्ता रात में रोया है तो अगले ही दिन उस इलाके में कोई अनहोनी घटी। लोगों के मन में एक प्रकार का भय बैठ गया और जब भी रात में कोई कुत्ता रोता है तो अगल बगल के लोग उसे तुरंत भगा देते हैं। वो लोग इस बात को नहीं समझ पाते कि उसके रोने से कुछ नहीं होगा और जो होने वाला है कुत्ता रोकर उसकी चेतावनी जरूर दे सकता है। आपको एक और बात यहाँ स्पष्ट कर दें कि हमारे किसी भी धार्मिक ग्रंथ में इस बात का उल्लेख नहीं मिलता है कि कुत्ते का रोना अपशकुन है। हाँ, कुछ ज्योतिषविदों ने इस विषय पर अपना मत जरूर दिया है। मित्रों, ज्योतिषियों का ऐसा मानना है कि कुत्ता वो प्राणी है जो अगल बगल की नकारात्मक ऊर्जा को भांप लेता है। आपने भी सुना होगा कि कुत्ते भूत प्रेत जैसी शक्तियां को भी भांप लेते हैं। वही अगर कभी रात में कुत्ता अचानक तेज तेज रोने लगे तो इसका मतलब उसने किसी आत्मा को देख लिया है या फिर उसको किसी नकारात्मक ऊर्जा का एहसास हो रहा है। इसीलिए कुत्तों को भगाना नहीं चाहिए और उनके रोने से तो डरना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, बल्कि उल्टा सतर्क हो जाना चाहिए ताकि होने वाली किसी भी तरह की अनहोनी के लिए आप पहले से ही तैयार रह सके। परंतु मित्रों, जीव वैज्ञानिक इन सभी बातों को निरर्थक बताते हैं और उनके मुताबिक कई कारण होते हैं जिन्हें जानना भी आपके लिए आवश्यक है कि रात में कुत्तों के रोने के पीछे के वैज्ञानिक कारण क्या है। मित्रों, जब कोई कुत्ता अपने तक ये बताना चाहता है कि वो अभी कहाँ है या फिर वो अपने साथियों को ढूंढ रहा होता है तो वो हॉवल करके संदेश देता है कि वो कहाँ है और उसके साथी भी पलटकर हॉल करके उसको जवाब देते हैं। कुतिया के बच्चे कहीं चले जाएं तो वो भी उनकी तलाश के लिए ऐसे ही हॉल करती हैं। अपने इलाके का ऐलान करने के लिए मित्रों, हर गली और मोहल्ले में कुत्तों के इलाके होते हैं और वो अक्सर कुत्तों के दूसरे झुंड को अपने इलाके में नहीं आने देना चाहते।
ऐसे में जब कोई दूसरा कुत्ता उनके इलाके में आने की कोशिश करता है तो वो भौंकते हैं और हॉल करते हैं। ये एक प्रकार की चेतावनी होती है जो दूसरे कुत्तों को उस इलाके से दूर रखने के लिए दी जाती है। शिकायत दर्ज कराने के लिए कुत्तों को अकेलापन और उपेक्षा बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। इसीलिए आपने गौर किया होगा कि कोई अपने पालतू कुत्ते को अकेला घर में बंद करके बाहर चला जाए या फिर उसको इग्नोर करे तो भी वो रोने जैसी आवाजें निकालते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि कोई अपशकुन होने वाला है, ये तो बस उनका शिकायत करने का एक तरीका है। अब वही एक कारण है दर्द जाहिर करने के लिए। दोस्तों, कुत्तों को अगर चोट लग जाए तो वो भी दर्द से कराहते हुए हॉल करते हैं और उलझन होने पर भी वो ऐसी ही आवाजें निकालते हैं। विशेष तौर पर तब जब वो कोई बात आपको समझाने की कोशिश कर रहे हो और आप उसे समझ में ना सके, तब वे परेशान होने लगते हैं। दरअसल जब वो किसी चीज से परेशान हो रहे हो और अपनी नाराजगी जाहिर करना चाहते हो तब भी वो हॉल करते हैं। जैसे कुत्तों को तेज आवाजें, किसी खास किस्म का लाउड म्यूजिक या फिर बर्तनों को पटकना या फिर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, तो ऐसे में भी वो ये आवाजें निकाल सकते हैं और आपको लगेगा कि वो रो रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। और मित्रों, इसी के साथ खत्म होती है मिथ्याएं तोड़ने वाली आज की ये वीडियो। उम्मीद करते हैं कि अब किसी रोते हुए कुत्ते को देखकर आप उसे भगाने का प्रयास नहीं करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करने के साथ साथ इसे अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर करें और ऐसी सभी आध्यात्मिक और धार्मिक वीडियो देखते रहने के लिए सब्सक्राइब करें Sanyasi GK यूट्यूब चैनल को। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही, अब इजाजत दे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।